Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इंस्टाग्राम की आईडी को अगर हम कुछ दिन के लिए परमानेंटली deactivate करना चाहें तो किस तरीके से हम कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि अगर अपनी इंस्टाग्राम आईडी को अगर हम deactivate करना चाहें टेम्परेली तो किस तरीके से कर सकते हैं। पूरी जानकारी इस नए वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जान लेते हैं कि Instagram Account को टेम्परेली deactivate कैसे किया जाता है। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम ऐप को कुछ इस तरीके से ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको नीचे आपकी प्रोफाइल शो हो जाएगी। इसी प्रोफाइल पर आपको क्लिक कर देना है और प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी इंस्टाग्राम आईडी का प्रोफाइल खुल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी थ्री लाइन के ऑप्शन पर आप आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अकाउंट सेंटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी अकाउंट सेंटर के ऑप्शन पर अब आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर्सनल डिटेल्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। पर्सनल डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे नीचे एक अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पे डीएक्टिवेशन और डिलेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से जिस भी इंस्टाग्राम आईडी को आप deactivate करना चाहते हैं उसे आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसा कि मान लीजिए विकास तिरपन पाल, यही इंस्टाग्राम आईडी को मैं टेम्परेली deactivate करना चाहता हूँ, तो इस पर मैं इस तरीके से क्लिक कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप भी अपनी इंस्टाग्राम आईडी को सेलेक्ट कर लीजिएगा। Then उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पर इस तरीके से deactivate account, deactivating your account is temporarily वाले ऑप्शन पर इस तरीके से क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसी कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर अब आपको अपने इंस्टाग्राम का पासवर्ड डाल देना है। जो भी आपका इंस्टाग्राम का पासवर्ड होगा उसे आपको डाल देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम अपना इंस्टाग्राम का पासवर्ड डाल देते हैं। पासवर्ड डालने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको किसी एक रीजन को सेलेक्ट कर लेना है कि किस रीजन के कारण आप अपनी इंस्टाग्राम आईडी को टेम्परेरी deactivate कर रहे हैं। तो मान लीजिए फ्रेंड्स, मैं इस तरीके से सेलेक्ट कर लेता हूँ option create a second account, इस तरीके से मैंने क्लिक कर लिया। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फिर से कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको डीएक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसी पर अब आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप अपने Instagram Account को deactivate करना चाहो टेम्परेली तो इसी तरीके से आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी, अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।